Welcome back my YouTube channel AR educational hub. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET के कट ऑफ को लेकर। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि इस बार NEET 2024 का पेपर बहुत ही बेहतरीन रहा है और इस बार सभी बच्चों में खुशी की लहर देखने को मिली है, क्योंकि पेपर इस बार बहुत ईजी था। तो पेपर इजी था, इसका कहने का मतलब है कि इस बार का कट ऑफ थोड़ा हाई जा सकता है, क्योंकि बायो का पेपर इस बार बहुत ईजी था, केमिस्ट्री का पेपर थोड़ा सा प्रॉब्लम किया स्टूडेंट्स को, और फिजिक्स का भी पेपर सिमिलरली थोड़ा सा प्रॉब्लम किया है। बाकी अगर देखा जाए तो एग्जाम बहुत ही अच्छा गया है। अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ स्टूडेंट का, तो इस बार जैसे कि अगर एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अराउंड 23 से 24 लाख बच्चों ने इस बार फॉर्म भरा था झार-, अ, NEET के लिए, NEET 2024 के लिए, और इतने बच्चों ने यहाँ पर एग्जाम दिया है। तो एक safe score state wise क्या होगा वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप देख लो तो आंध्र प्रदेश स्टेट यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर कैटेगरी है general category, EWS and OBC, SC and ST. Okay, तो मैं सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर रहा हूं आंध्र प्रदेश का। तो आंध्र प्रदेश में अगर जो भी स्टूडेंट जनरल के हैं तो उनका अगर 620 तक आ रहा है या 615 भी आ रहा है तो उनको यहाँ पर एमबीबीएस सीट यानी मेडिकल सीट जो है उनको यहाँ पर मिलने वाला है। जिनका 590 आ रहा है ईडब्ल्यूएस में तो उनको भी कॉलेज यहाँ पे अलॉट हो जाएगा। ओबीसी जिनका है उनको भी 592 तक में कॉलेज अलॉट हो जाएगा। एससी कैटेगरी से जो है उनको 481 तक कॉलेज अलॉट हो जाएगा। एंड यहाँ पर जिनका एसटी कैटेगरी है ये यहाँ पर आंकड़ा कम हो सकता है, हो सकता है कि 475 है तो यहाँ पर हो सकता है कि 460 तक भी उनको कॉलेज यहाँ पर अलॉट हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश से, तो यहीं पर आप देख लेंगे जनरल कैटेगरी को चाहिए 610, ईडब्ल्यूएस को 590 एंड ओबीसी को 589 एंड एससी कैटेगरी को 490 एंड एसटी कैटेगरी को 400 स्कोर चाहिए सिलेक्शन के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं असम का, तो असम में 545 में आपको जनरल, अ, यहाँ पर 545 तक में भी सीट मिल जाएगा। 533, 530 जिनका ईडब्ल्यूएस होगा उनको भी सीट मिल रहा है। एंड ओबीसी में 505 जिनका है उनको भी यहाँ पर सीट मिल जाएगा। एससी कैटेगरी जो भी है 445 अगर लाते हैं तो उनको यहाँ पर कॉलेज अलॉट हो जाएगा। एंड एसटी कैटेगरी जो है वहाँ पर 395 अगर उनका आता है तो उनको कैलो-, को-, जो कॉलेज है वो अलॉट हो जाएगा। बिहार की बात करें तो बिहार में जनरल कैटेगरी को 616, ईडब्ल्यूएस में 614, ओबीसी में 612, एससी में 495 और एसटी में 460। ठीक है, छत्तीसगढ़ में 575, ईडब्ल्यूएस में 570, ओबीसी में 560, एससी में पाँच सौ, सॉरी, 445 एंड एसटी में 405 नंबर। नेक्स्ट है छत गोवा का, तो गोवा में जनरल के लिए चाहिए 575, ईडब्ल्यूएस में 570, ओबीसी में 550, एससी में 490 एंड एसटी में 460। गुजरात में पाँच सौ पैंता-, पाँच सौ पचासी, पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ पचहत्तर, पाँच सौ पचास एंड 405 नंबर। इसमें आपको कॉलेज मिलने की संभावना है। हरियाणा की अगर मैं बात करूं तो 608 में 608 यानी जनरल कैटेगरी, 604 में ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी 606 एंड एससी कैटेगरी 500 में एंड एसटी कैटेगरी 465 में आपको कॉलेज यहाँ पर अलॉट हो जाएगा। उसी तरह मैं बात करूं यहाँ पर तो हिमाचल प्रदेश का 535 में आपको जनरल पे कॉलेज मिल रहा है यहाँ पर, और ईडब्ल्यूएस में 530 में एंड ओबीसी को 510 में एंड एससी कैटेगरी को 445 एंड एसटी कैटेगरी को 420 में यहाँ पर कॉलेज अलॉट हो रहा है। झारखंड की मैं बात करूँ तो झारखंड में इस बार कट ऑफ चार छह सौ चौदह तक जाएगा, तो 614 में इस बार इनको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने वाला है। 605 होगा ईडब्ल्यूएस के लिए एंड 602 होगा यहाँ पर ओबीसी के लिए। ये हो सकता है कि 608 9 भी जा सकता है, ठीक है, 608 9 भी हो सकता है। एंड एससी के लिए 470 एंड एसटी के लिए 400 मार्क्स इतने तक जा सकता है, ठीक है। कर्नाटक की बात करें तो 575, 570, 570, 445 एंड 420 नंबर। केरल की बात करें तो 620, 610, 608, 480 एंड 460 में कॉलेज अलॉट हो जाएगा। मध्य प्रदेश में जो जनरल कैटेगरी है उनको 585 लाना पड़ेगा, ईडब्ल्यूएस में 575 एंड ओबीसी सिमिलरली 575 एंड एससी कैटेगरी जो भी है उनको लाना होगा 480 एंड एसटी कैटेगरी जो भी है उनको लाना होगा 410 नंबर। महाराष्ट्र में 580, 575, 575, 480, 410 सेम रहेगा ये, ठीक है। नेक्स्ट है उड़ीसा में 605, पाँच सौ पंचानवे, पाँच सौ पंचानवे, चार सौ पंचानवे एंड 425 नंबर। पंजाब में 590 में कॉलेज मिल रहा है जनरल वालों को, 585 में ईडब्ल्यूएस, 580 में ओबीसी, 470 में एससी एंड 425 में एसटी कैटेगरी को। राजस्थान में अगर मैं बात करूं तो 620 में यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है जनरल वालों को, 618 में मिलेगा ईडब्ल्यूएस वालों को एंड 618 में यहाँ पर मिलेगा ओबीसी वालों को भी एंड छह सौ पाँच सौ दस में एससी कैटेगरी और 610 एससी एसटी कैटेगरी को यहाँ पे कॉलेज अलॉट हो रहा है। तमिलनाडु की बात करूं तो तमिलनाडु में आपको 600 में कॉलेज मिल जाएगा, 590, 590, 453, 435 में। तेलंगाना में मैं बात करूं तो 590, 585, 575, 480 एंड 400। त्रिपुरा की मैं बात करूं तो 590, 550, 549, 480, 430 नंबर। उत्तर प्रदेश में 610, 605, 605, 480। उत्तराखंड में 590, 592 एंड 534, 400, 379। वेस्ट बंगाल में कॉलेज ज़्यादा है तो पाँच सौ पंचानवे, पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ अठहत्तर, चार सौ सत्तर एंड 420 में कॉलेज अलॉट हो जाएगा। दिल्ली की मैं बात करूं तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, 655, 640, 635, 515 एंड 495, ठीक है। लास्ट ईयर यहाँ पर जनरल में एडमिशन हुआ था, ठीक है, तेईस हजार छह सौ चौहत्तर में ऑल इंडिया कोटा में, ठीक है। ये था आपका लास्ट ईयर का जिनको कॉलेज अलॉट हुआ था, ठीक है। तो ये कट ऑफ था आपके ऑल जितने भी स्टेट वाइज कट ऑफ है उनके लिए, एमबीबीएस सीट के लिए, ठीक है। अब मैं पर्टिकुलर झारखंड के लिए मैं बताने वाला हूँ और भी कुछ पर्टिकुलर जो भी स्टेट है उनके बारे में भी बताने वाला हूँ और ऑल इंडिया कोटा भी उन, उसमें भी मैं इंक्लूड करूंगा, ठीक है। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये सारा जो चार्ट है मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पे, आप वहां से भी जाके इसको मैच कर सकते हैं और देख सकते हैं, ठीक है। तो जो भी चैनल पे न्यू जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद।